नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। वीडियो ये लेखपाल पुलिस जैसी जो परीक्षाएँ हैं जिसमें हिंदी से संबंधित जो भी प्रश्न आते हैं, ये वीडियो उनके लिए बहुत ही रोचक वीडियो है आज का। और हिंदी वर्णमाला संबंधित पिछले वीडियो में जो आपने देखा था हिंदी वर्णमाला से संबंधित जो आपने हिंदी वर्णमाला पढ़ी और वर्णों का, व्यंजन वर्णों का आपने जो वर्गीकरण पढ़ा, उसके आगे का ये वीडियो जो है इसमें आपको बताया गया है कि स्वर तंत्र में श्वास के कंपन के आधार पर वर्णों के कितने भेद होते हैं। पिछले की वीडियो में जो आपने अल्प प्राण, महाप्राण वगैरह जो आपने देखे थे, अल्प प्राण जो आपके प्रत्येक वर्ग के पहले, तीसरे और पाँचवें वर्ण जो माने जाते हैं अल्प प्राण के अंतर्गत आते हैं। महाप्राण में दूसरे और चौथे जो वर्ण होते हैं प्रत्येक वर्ग से वो महाप्राण में आते हैं। तो इस तरीके से आपने पिछले वीडियो में जो देखा, अब आ, आज के वीडियो में स्वर तंत्री में जो श्वास के जो कंपन होता है जिनके उच्चारण में उनके आधार पर जो वर्णों के भेद हैं, जैसे कि आप इसमें देख रहे होंगे जो पहला जो भेद है एक अघोष, दूसरा है सघोष। इसी को हम या सघोष कहें या घोष एक ही बात है। तुम केवल जैसे अगर हम केवल बात करें अघोष वर्णों की, तो अघोष वर्णों में आपका होता है, अघोष वर्ण वे माने जाते हैं जिनके उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कंपन नहीं होता, यानी कि ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण करते समय आपकी जो स्वर तंत्रियां हैं उनमें कोई भी कंपन नहीं होता उच्चारण करते समय, और ये वर्ण आपके अघोष वर्ण कहलाते हैं। अच्छा, ये अघोष वर्ण होते कौन से हैं? ये अघोष वर्ण होते हैं प्रत्येक वर्ग का, जो आपके पांच वर्ग हैं स्पर्श व्यंजन के, प्रत्येक वर्ग का का, चा, टा, ता, पा, प्रत्येक वर्ग से दो दो वर्ण, और वो भी दो दो वर्ण पहले और दूसरे वर्ण, यानी कि का, खा, चा, छा, टा, ठा, ता, था, पा, फा, प्रत्येक वर्ग का पहला दूसरा वर्ण और सा सा सा, ये सारे वर्ण अघोष के अंतर्गत आते हैं। और अगर पूछा जाए कि अघोष वर्ण में कौन कौन से वर्ण आते हैं, तो प्रत्येक वर्ग का पहला दूसरा वर्ण आता है और प्लस तीनों सा होते हैं, सा सा सा। इसमें कुल वर्णों की संख्या तेरह होती है अघोष वर्णों में। एक आपका याद करने का सबसे अच्छा तरीका आप याद रखें, बारह सा सा सा, बारह सा सा सा। बारह का मतलब पहला और दूसरा, यानी कि प्रत्येक वर्ग के पहले और दूसरे, प्रत्येक वर्ग के पहले दूसरे कौन कौन से, का खा, चा वर्ग में चा छा, टा वर्ग में टा ठा, ता वर्ग में ता था और पा वर्ग में पा फा, ये आपके आते हैं। और सा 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 ये आपके आते हैं अघोष प्रयत्न के अंतर्गत। आपका जो दूसरा जो इसका भाग है घोष या सघोष, इसी को चाहे हम घोष कहें या सघोष कहें, बात एक ही है। ये जो आपके जो वर्ण होते हैं इन वर्णों में स्वर तंत्रियों में कंपन होता है। जब हम इन वर्णों का उच्चारण करते हैं तो इन वर्णों के उच्चारण करते समय जो हमारी स्वर तंत्रियां हैं, जो ध्वनि की जो तंत्रियां हैं, उनमें कंपन उत्पन्न होता है। और ये वर्ण होते कौन-कौन से हैं? तो प्रत्येक वर्ण का तीसरा, चौथा, पांचवा, और इसमें आपका आता है हा, इसमें आपका आता है अंतस्थ वर्ण। ये इतने सारे वर्ण आपके इसमें आते हैं, तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण, हा और अंतस्थ वर्ण। इसमें कुल मिलाकर के 20 वर्ण होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि सघोष या घोष में वर्णों की संख्या कितनी होती है तो 20 वर्ण। एक इसमें सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट एक आपका ये और है कि अगर आपसे ये पूछा जाए कि सभी जो स्वर हैं उनको किस प्रयत्न में रखा गया, अघोष या सघोष, तो आपके जितने भी सभी स्वर वर्ण हैं उनको सघोष प्रयत्न के अंतर्गत रखा जाता है। अब आपको इसका भी एक बेहतर तरीका आपको बताते हैं याद करने का। तो इसमें क्या होता है, ये वाला जो है इतना याद रखो, 345 हा और यारा लावा, 345 हा यारा लावा, यानी कि 345 का मतलब तीसरा, चौथा, पांचवा, प्रत्येक वर्ग के तीसरे, चौथे, पांचवें, पहले दूसरे आपके निकल जाते हैं अघोष में, उसके बाद जो तीसरे, चौथे, पांचवें जो वर्ण बचते हैं प्रत्येक वर्ग के, और हा और अंतस्थ, तो ये आपके आ जाते हैं सघोष प्रयत्न में। एक ये नीचे आपकी ये तालिका दी हुई है, इसमें आप आसानी से सरलता पूर्वक आप इसमें समझ सकते हैं। ये रही, जैसे कि आप इसमें देख रहे होंगे कि पांचों वर्ग मैंने इसमें लिखे हुए हैं, स्पर्श व्यंजन जो हैं पांचों वर्गों के। तो देखो इसमें किस प्रकार से है, मैंने पांचों वर्ग लिखे हैं, का वर्ग है, चा वर्ग है, ता वर्ग, टा और ये आपका पा वर्ग। तो इस तरीके से ये पांचों वर्ग आपके लिखे हैं। पांचों वर्ग के मैंने पच्चीसों व्यंजन लिखे हुए हैं। ये आपके रहे ऊष्म व्यंजन और ये रहे आपके अंतस्थ व्यंजन। तो देखो पहला और दूसरा वर्ण जो है वो आपका आता है अघोष में, और तीसरे और चौथे पांचवें जो वर्ण हैं वो आपके आते हैं सघोष में। अच्छा, ये मैंने यहाँ तक ये आपका इतना ये दिखाया हुआ है, जो आपके जो ऊस व्यंजन है, ऊस व्यंजन जो चार हैं उनमें से जो सा सा सा, ये केवल तीन वर्ण सा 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 ये आपके अघोष में है, और जो ये हा प्लस यारा लावा ये आपके आ जाते हैं सघोष में। आप यहाँ पर बड़े आसानी से देख सकते हैं। अगर हम यहाँ से पूरा ये इतना डिवाइड कर देते हैं अगर, तो ये इतने उस वर्ण के तीन वर्ण सा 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 आपके अघोष सा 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 और प्रत्येक वर्ग के ये इतना कॉलम जो है वो आपका अघोष का है, और ये आपका जो इतना जो कॉलम है ये वाला, ये आपका सघोष के अंतर्गत आता है। तो इससे संबंधित आपसे प्रश्न कुछ भी पूछा जाए, अगर किसी वर्ण का पहला या दूसरा वर्ण देखने को मिले या तीनों सा में से कोई भी सा मिले, चाहे तालव्य सा मिले, चाहे मूर्धन्य सा मिले या दंत सा मिले, तो वो आपके आते हैं सभी अघोष में। या तीसरे चौथे पांचवें वर्ण में से कोई भी आपको वर्ण मिलता है तो वो आपके आते हैं सघोष वर्ण में। आगे आगे आपका आता है स्वरों का वर्गीकरण, कि स्वरों का वर्गीकरण किस प्रकार से होता है, स्वर किस किस प्रयत्न में रखे जाते हैं। तो इनका भी जैसे पहला जो पार्ट है जीभ के प्रयत्न के आधार पर, जो हमारी जिह्वा है, जीभ है, उसके प्रयत्न के आधार पर, उसके बोलने के आधार पर वर्णों को, स्वर वर्णों को कितने भागों में विभक्त किया गया। तो ये जो उन्हें जो बांटा गया वो तीन भागों में बांटा गया, जिन्हें हम कहते हैं अग्रस्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। अग्रस्वर की परिभाषा हो सकती है, यह होगी आपकी कि जिनकी उच्चारण ऐसे वर्ण जिनका यदि हम उच्चारण करें तो हमारे जिह्वा का यानी कि जीभ का अग्रभाग क्रियाशील रहे या आगे का भाग थोड़ा सा उठे। जैसे हम ए का उच्चारण करें या बड़ी ए का उच्चारण करें या ए करें या आई कहें, तो जब हम इन वर्णों का जो उच्चारण है, जो ये नीचे जो चार वर्ण दिए हुए हैं, इनके उच्चारण करते समय जीभ का जो अग्रभाग है वो क्रियाशील रहता है। अब हम आते हैं पश्च स्वर पे। पश्च स्वर में जीभ का जो पिछला भाग है, पीछे का भाग, पश्च भाग, वो क्रियाशील रहता है। यानी कि जब हम आ, उ, उ, ओ, औ, अ, अ जो है ये आपका ये आगत स्वर व्यंजन माना जाता है, विदेशी स्वर है। जैसे कॉलेज हम लिखते हैं, कॉलेज, कॉलेज के ऊपर इस तरीके का हम चिन्ह बनाते हैं, तो कॉलेज या ये सभी आपके ये जो स्वर है ये आपका आगत स्वर कहलाता है, विदेशी स्वर। तो इसमें आपका क्या होता है, पश्च स्वर में इसमें जीभ का पिछला भाग क्रियाशील रहता है, यानी कि कंठ से जो आवाज़ निकलती है, जीभ के पिछले भाग से जहाँ से आपकी आवाज़ निकलती है। अब जैसे आपका जो मैंने ये छोड़ दिया था मध्य स्वर, मध्य स्वर में क्या होता है, जीभ का मध्य भाग क्रियाशील रहता है। ऐसे वर्ण जब हम उसका उच्चारण करते हैं किसी वर्ण का, जब तो उसके उच्चारण में जीभ का मध्य भाग क्रियाशील रहे, मध्य भाग उठे, तो वो आपके होते हैं मध्य स्वर के अंतर्गत। और ये है केवल और केवल आपका एक स्वर ऐसा है, वो भी है ह्रस्व आ। ये आपका मध्य स्वर कहलाता है। इसी को केंद्रीय स्वर कहते हैं। केंद्रीय स्वर इसलिए कहते हैं क्योंकि जीभ का जो मध्य भाग है वो क्रियाशील रहता है। जीभ का केंद्रीय भाग, मध्य भाग वो क्रियाशील रहता है। और जो आपका जो ह्रस्व आ है वो केवल मध्य स्वर के अंतर्गत आता है। इसके बाद जो दूसरा जो पार्ट है, दूसरे पार्ट में क्या है कि आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि दूसरे पार्ट में लिखा हुआ है मुखाकृति के आधार पर, यानी कि ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में हमारे मुख की आकृति कैसी बनती है उनके आधार पर है कि मुख के आधार पर जो वर्णों को बांटा गया वो चार भागों में। एक तो संवृत, संवृत में आपका ऐसे वर्ण जिनके उच्चारण में मुंह कम खुलता है, ई, ई, उ, उ, तो ये आपके जो चार वर्ण हैं ये ये संवृत के अंतर्गत आते हैं, इनके उच्चारण में मुंह कम खुलता है। अर्ध संवृत, अर्ध संवृत वो वर्ण होते हैं जिनमें मुंह आधा बंद रहता है और आधा खुला रहता है। इसमें आपकी जो शेप बनती है वो इस प्रकार की शेप बनती है मुंह की, और इसमें मुंह आपका आधा बंद रहता है, आधा खुला रहता है। तो ये आपके दो वर्ण हैं, ए और ओ। आपका ये इसका जो तीसरा जो है विव्रत, विव्रत जिसमें पूरा मुंह खुलता है, विव्रत का मतलब जिसमें मुंह, जिनके उच्चारण में मुंह आपका पूरा खुलता है, आ, तो ये रहा आपका। अर्ध विव्रत जिसमें मुंह आधा खुलता है और आधा बंद रहता है। हालांकि आपको ये दोनों बातें एक जैसी लग रही होंगी, लेकिन इनमें अंतर है। अर्ध संवृत में आधा मुंह बंद रहता है, आधा खुला रहता है। अर्ध विव्रत में आधा खुलता है, आधा बंद रहता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि बात तो दोनों एक जैसी है, लेकिन इनमें अंतर है इनके उच्चारण में। तो अर्ध विव्रत का मतलब होता है जिसमें आधा मुंह खुला रहता है, आधा बंद रहता है। तो जब हम इनका जब उच्चारण करते हैं तो ए, ओ और ये आपका ह्रस्व आ, ये आपके आते हैं अर्धविव्रत में। अगला जो आपका है तीसरा भाग, तीसरे भाग में ओष्ठ की आकृति के आधार पर स्वर। तो ओष्ठ की आकृति के आधार पर जो स्वरों को बांटा गया वो दो भागों में बांटा गया, एक वृत्ताकार, एक अवृत्ताकार। तो वृत्ताकार जो स्वर होते हैं, यानी कि इसमें आपकी जब उच्चारण करते हैं तो वृत्त के आकार की होठों की, होंठ जो शेप होते हैं उनकी जो आकृति बनती है वो वृत्ताकार की शेप बनती है, और वो आपके चार हैं, उ, उ, ओ, औ, ये आपके वृत्ताकार के अंतर्गत आते हैं। अवृत्ताकार जब हम इनका उच्चारण करते हैं तो इनकी जो, इनमें जो होंठ की जो आकृति बनती है वो वृत्ताकार नहीं बनती है, वो कुछ इस तरीके की बनती है, दीर्घ वृत्ताकार। तो इसमें आपके जो चार वर्ण हैं ई, ई, ए, आई, ये आपके अवृत्ताकार के अंतर्गत आते हैं। यहाँ मैंने ये दो वर्ण लिखे हुए हैं, आप देख रहे होंगे ये दो वर्ण। आपकी जो बुक आती है N C E R T की बुक जो है, उसमें जो ये आपके होठों की आकृति के आधार पर जो वर्ण जो बांटे गए, सिर्फ दो भागों में बांटे गए, एक वृत्ताकार, एक अवृत्ताकार। कुछ पुस्तकों में एक और इसका भाग दिया है उदासीन, यानी कि जिसमें कुछ नहीं होता है, ना वो वृत्ताकार के अंतर्गत आते हैं ना अवृत्ताकार के अंतर्गत। तो उसमें ये दो पार्ट दिए हुए हैं, ह्रस्व आ और दीर्घ आ। लेकिन आपके जो एन सी आर टी की जो बुक है उसमें ये दोनों वर्ड अवृत्ताकार प्रयत्न में ही रखे गए, आ आ। अगला जो आपका टॉपिक है, अगला पे, अगले पेज पे वर्ण उच्चारण स्थान। तो वर्ण उच्चारण स्थान में यहाँ पर देखो, एक तो सरल तरीका आपको पहले बताते हैं। मैंने ये वर्ग लिखे हुए हैं कुछ, का, चा, टा, ता, पा, ये पांच वर्ग हैं। एक मैंने नीचे सूत्र लिखा हुआ है का, ता, मु, द, ओ। इस का से मतलब है कंठ, यहाँ ता से मतलब है तालु, मुँह से मतलब है मूर्धा, ये दा से मतलब है दंत, और ओ से मतलब है ओष्ठ। कचटतप और उन्हीं के सामने मैंने लिखा हुआ है का, ता, मु, द, ओ, यानी कि जो का वर्ग जो है, का वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ, का वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ, उसी के नीचे चा वर्ग का तालु, टा वर्ग का मूर्धा, ता वर्ग का दंत, पा वर्ग का ओष्ठ। आप इस तरीके से बहुत ही आसानी से याद कर सकते हैं या याद रख सकते हैं कि का वर्ग कंठ से, चा वर्ग तालु से, टा वर्ग मूर्धा से, ता वर्ग दंत से, पा वर्ग ओष्ठ से। ये जो आपके जो पांच जो वर्ग हैं कचट तप, का चा टा ता पा, उसी प्रकार पांच उच्चारण स्थान का ता मु द उ, उनके ठीक ठीक सामने लिख लेते हैं और हम उनके नाम लिख लेते हैं। का से मतलब कंठ, ता से तालु, म से मूर्धा, दा से दंत और ओ से ओष्ठ। इस तरीके से हम बड़े आसानी से याद कर सकते हैं। अब कतामु दो में जो आपके कंठ, तालु, मूर्धा जो होते हैं, ये कहाँ कहाँ इनके होते हैं, कौन कौन से भाग होते हैं। तो कंठ तो आप लोग सभी लोग जानते हैं, कंठ गले का जो भाग होता है कंठ, वहाँ से का वर्ग के जो वर्ण हैं काखा गाघा इंगा, ये आपके कंठ से बोले जाते हैं। तालु आपका होता है, जब हम कंठ से थोड़ा ऊपर की ओर आते हैं तो यहाँ जो आपकी जो शेप बनती है जीभ के ठीक ऊपर का भाग, वो आपका कहलाता है तालु। जीभ के ठीक ऊपर का भाग तालु कहलाता है। और तालु से बोले जाने वाले जो वर्ण हैं वो चा वर्ग के, और चा वर्ग के यानी कि चाचा जाझा। अब तालु से थोड़ा और ऊपर बढ़ते हैं, तालु और जो दंत हैं आपके, तालु और दंत के जो मध्य का जो भाग है वो आपका कहलाता है मूर्धा। तालु और दंत के मध्य का भाग मूर्धा कहलाता है। और ये आपके जो इनका जो उच्चारण स्थान होता है वो टा वर्ग से, टा वर्ग मूर्धा से बोले जाते हैं, टाठा डाढ़ा अड़ा। अब जो आपका है दंत, तो दंत जब हमारी जीभ जिनके उच्चारण में दांतों को स्पर्श करे तो वो आते हैं दंतवर्ण, और दंतवर्ण में आपके आते हैं ता वर्ग के। ओष्ठ जिनके उच्चारण में केवल और केवल होठों का प्रयोग हो, जैसे पा, फा, बा, भा, मा, हम इनका जब उच्चारण करते हैं तो इनमें होंठ क्रियाशील रहते हैं, तो ऐसी वर्ण ओष्ठ वर्ण कहलाते हैं और वो आते हैं आपके पा वर्ग। इसके बाद आपका एक मैंने आपके लिए बहुत ही सरल तरीके से टेबल एक यहाँ पे ये बनाई हुई है, जिसमें आप लोग आसानी से देख सकते हैं। जैसा कि ये लिखा हुआ है, पहले उच्चारण स्थान है, उसके बाद स्वर हैं, स्पर्श व्यंजन है, अंतस्थ और ऊष्म। तो सबसे पहले मैंने जो उच्चारण स्थान जो कंठ लिखा, कंठ से जो बोले जाने वाले जो वर्ण हैं ह्रस्व आ और दीर्घ आ और का वर्ग, का वर्ग मैंने लिखा है, तो का वर्ग से मतलब है काका गाघा इंगा, और उस वर्ण से केवल हा लिया गया है इसमें, तो हा भी कंठ से ही कंठ वर्ण कहलाता है। तालु से ह्रस्व ई और दीर्घ ई, चा वर्ग या और ये वाला सा। मूर्धा से री, टा वर्ग, टाठा डाढ़ा अड़ा और रा और ये वाला सा, मूर्धन्य सा, इसी को हम कहते हैं मूर्धन्य सा। आगे जो आपका है दंत, दंत से लिरी, हालांकि ये संस्कृत वर्ड है दंत, और ये लिरी संस्कृत वर्णमाला मिलता है आपका, हिंदी वर्णमाला में नहीं है, फिर भी मैंने आपके यहाँ जानकारी के लिए लिख दिया है कि लिरी जो है वो दंत वर्ण है और ये संस्कृत वर्णमाला में आता है। ता वर्ग, ताथा दाधा ना, जब हमारी जीभ दांतों को स्पर्श करे जिनके उच्चारण में, वो दंत वर्ण होते हैं। ये इनका उच्चारण दांत से होता है। और ये ला और ये वाला सा। आगे ओष्ठ, ओष्ठ वर्ण में होता है आपका ह्रस्व उ और दीर्घ उ और पा वर्ग, पाफा बाफा मा। कंठ तालु से आपका ए ऐ, ए ऐ आपका कंठ तालु। यहाँ से आपको एक सरल सा तरीका बताएं इनके उच्चारण के लिए, तो हम कंठ तालु को याद रखने के लिए जो आपका ए ऐ है, तो ए हमें पता है कि एक आ और ई के मिलने से बनता है, तो आ का उच्चारण जो होता है वो कंठ से और ई का जो उच्चारण होता है वो तालु से, तो हम दोनों को मिला के कह देते हैं कंठ तालु, यानी कि ए का उच्चारण स्थान कंठ तालु, तो ऐ का भी उच्चारण स्थान कंठ तालु। इसी प्रकार जो आपका नीचे वाला जो है कंठोष्ठ, ऐसे हम ओ को जब करते हैं तो ओ का जो संयोग होता है, जो ये संयुक्त स्वर है, वो आपका बनता है आ और उ के योग से। तो आ जो है वो कंठ से बोला जाता है, उ ओष्ठ से बोला जाता है, तो, तो दोनों मिला के हो जाता है कंठोष्ठ। तो ओ औ का उच्चारण स्थान हो जाता है आपका कंठोष्ठ। दंतोष्ठ जो आपका जो वा है, केवल वा, इसका उच्चारण स्थान होता है दंतोष्ठ। केवल वा वर्ण जो है, जो वा अक्षर है, उसका उच्चारण स्थान होता है दंतोष्ठ। मैंने एक लास्ट में लिखा हुआ है अनुनासिका, इंगा इया अड़ा ना मा। तो ये जो आपके जो लास्ट के जो पांचवें वर्ण हैं, प्रत्येक वर्ग के पांचवें वर्ण ये नासिका से बोले जाते हैं। प्रत्येक वर्ग का पांचवा वर्ण ये नासिका से बोला जाता है। प्रत्येक वर्ग का पांचवा वर्ण नाक के माध्यम से नासिका, जैसे हम इनका अगर हम उच्चारण करें इंगा इया अणा ना मा, यानी कि जब हम इनका उच्चारण करते हैं तो नाक की सहायता से इनके श्वास बाहर निकलती है नाक के माध्यम से, तो ये सारे वर्ण अनुनासिक वर्ण कहलाते हैं। प्रत्येक वर्ग के पांचवें वर्ण होते हैं। अब इससे संबंधित अगर आपको प्रश्न में जैसे कंफ्यूज ये होता होगा कि मैंने जो यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग, तो इसमें पांचों पांचों वर्ण आते हैं। पांचों पांचों वर्ण यानी कि का का इंगा, चा का इया, टा का अड़ा, ता का ना, पा का मा। और मैंने इनके भी उच्चारण स्थान कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ यही बतलाए हैं। तो देखो मैंने कुछ नीचे प्रश्न दिए हुए हैं, उनके माध्यम से आपका भ्रम दूर करते हैं कि जैसे कि ये पहला जो प्रश्न है, मैंने इसमें ये प्रश्न एक दिया हुआ है कि इंगा का उच्चारण स्थान है। अगर आपके विकल्प दिए हों नासिका, दूसरा विकल्प हो मूर्धा, तीसरा विकल्प हो तालु और चौथा विकल्प हो ओष्ठ। तो इंगा जो है अनुनासिक वर्ण है, पांचवा वर्ण है, तो इसमें नासिका दिया है तो वो तो हम सही करेंगे ही करेंगे। लेकिन जब कभी आपको विकल्प ऐसा मिले कि जिसमें नासिका विकल्प में ना दिया हो, जैसे दूसरा प्रश्न है अणा, अंगा अणा के स्थान पर किसी भी वर्ण का पांचवा वर्ण हो सकता है, जरूरी नहीं कि इंगा और अणा से ही हो। आपका इया, ना, मा, इंगा, कोई भी वर्ण आपका पांचवा वर्ण हो सकता है किसी का भी। तो जब ऐसी स्थिति मिले जब किसी वर्ण का पांचवा वर्ण लिखा हो और उसका उच्चारण स्थान पूछने पूछा जाए और उसमें नासिका जो है वो विकल्प में न दिया जाए, तब हम ऐसी स्थिति में क्या करेंगे। जैसा कि दूसरा प्रश्न है तो ड़ा का उच्चारण स्थान क्या है, कंठ, मूर्धा, तालु या दंत। तो अब इसमें नासिका ऑप्शन में विकल्प में नहीं दिया गया है, तो अब हम ये देखेंगे जो ये ड़ा जो है वो किस वर्ग में आता है। ड़ा आता है आपका टा वर्ग में, और मैंने आपको बताया है कि टा वर्ग के जो उच्चारण स्थान हैं उनके उच्चारण स्थान होता है मूर्धा से। तो इस प्रकार से हम प्रश्न हल करते हैं जब पांचवें वर्ग से संबंधित आते हैं। अगर नासिका विकल्प मिलता है तो हम नासिका करते हैं, जब नासिका ना मिले तो वो जो पंचम वर्ण है जिस वर्ग में आता है, अब वो वर्ग किस उच्चारण स्थान से बोला जाता है तब हम वो करते हैं। तो कंठ वर्ण जो होते हैं वो कंठ कहलाते हैं, मूर्धा वर्ण मूर्धन्य कहलाते हैं, तालु वर्ण तालव्य, दंत वर्ण दंत्य और ओष्ठ वर्ण ओष्ठ कहलाते हैं। तो ये वीडियो जो है ये लेखपाल जैसी समस्त जो परीक्षाएं हैं और विशेषकर ये लेखपाल और पुलिस जैसे परीक्षाओं के लिए है, और जो भी जो आपकी विशेष करके जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं जिनमें हिंदी विषय से संबंधित जो भी प्रश्न आते हैं आप सरलतापूर्वक आसानी से कर सकते हैं। आप अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। धन्यवाद।